The importance of childhood, why childhood is important and why do we need to uh, emphasize the training and education of our children. So one of the reason is vulnerability. Vulnerability का मतलब ये है कि हमारे जो बच्चे हैं, मासूम बच्चे, उन्हें ज़्यादा ख़तरात हैं बालिग लोगों की निस्बत। जैसे उनको एक दिन दूध नहीं मिलता, उनकी सेहत ख़राब हो जाती है, छोटी सी कोई चीज़ उनकी न्यूट्रिशन में गलत आ जाए तो वो परेशान हो जाते हैं। यानी बीमारी के लिए, स्ट्रेस के लिए, परेशानी के लिए अगर उनको ज़रा सी देर तन्हा छोड़ दिया जाए तो उनको नुकसान पहुंचता है। एक तो इसलिए हमें हमें पता है कि जो चाइल्डहुड है वो क्यों इम्पोर्टेंट है। छोटे बच्चे को सबसे ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत होती है। Then is childhood stress. और चाइल्डहुड स्ट्रेस बेटा सिर्फ इस वजह से नहीं होता कि आप को कोई नुकसान पहुंचे, कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई वाक़या हो जाए। थोड़ी सी देर में वालदा का ना नज़र आना या कोई केयर गिवर जो आपका है उसका ना नज़र आना या कहीं छोटा सा भी कोई डर या खौफ पैदा हो जाना, अचानक किसी अजनबी को देख के, अजनबी माहौल को देख के, अंधेरों को देख के आपके अंदर स्ट्रेस पैदा हो सकता है। आपको ओवर बर्डन कर दिया जाए तो वो भी स्ट्रेस है। इस पे बाद बाद में चल के बात होगी कि हमारे छोटे बच्चों पे किस तरह हमने बहुत सा बोझ जो है वो लाद दिया है जिसके वो अभी मुतहम्मिल नहीं है। फिर उसके बाद चाइल्ड एब्यूज़ एंड नेगलेक्ट। देखिए, चाइल्ड एब्यूज़ आजकल आप रोज़ मीडिया पे इस तरह की खबरें सुनते हैं कि बच्चों को नुकसान पहुंचाया गया, सेक्सुअली भी, फिज़िकली भी। और नेगलेक्ट, जब आप बच्चे को मुनासिब तवज्जो नहीं देते जिसका वो हकदार है, तो आप उसको नेगलेक्ट करते हैं और फिर नेगलेक्ट होना भी एक बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस और बीमारी पैदा करता है आपके अंदर। जैसे अभी हमने यहाँ के कि potential solutions, role of the teacher, तो डियर स्टूडेंट्स, जो हमारे असातिज़ा हैं या हमारे केयर गिवर्स हैं वही इन बच्चों की केयर कर सकते हैं अगर वो वल्नरेबल हैं, जो जो थ्रेट्स हैं उनको उनको कंट्रोल करके और जो बच्चों के स्ट्रेस हैं उन पे काबू पा के। तो ये जो सारी सूरत हाल है, तो ये बच्चों को अब्यूज़ से और नेगलेक्ट से बचाने के लिए हमें देखना है कि बच्चे बहुत छोटे हैं, अभी इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है केयर की। और फिर अगला पॉवर्टी। पॉवर्टी सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में, भूटान में और अमेरिका में भी आपको बहुत से ऐसे लोग नज़र आएंगे जो गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। गुर्बत का सबसे ज़्यादा असर मासूम बच्चों पे, छोटे बच्चों पे पड़ता है, क्योंकि वहीं से उनकी ग़िज़ा, उनकी सेहत, बीमारी है तो इलाज नहीं, उनकी सेहत और ख़ास तौर पे उनका वो माहौल जो साफ़ सुथरा होना चाहिए और जिसको मयारी होना चाहिए वो नहीं हो पाता। तो गुर्बत सबसे ज़्यादा बच्चों पे असर करती है।
इसलिए हमें बचपन में उनको गुर्बत से बचाना है, या कम अज़ कम जिस तरह से गुर्बत उन पर असर अंदाज़ हो रही है उन फैक्टर से हमने उनको बचाना है। फिर है जी फैमिली सपोर्ट। तो पाकिस्तान में और दूसरे ममालिक में, बाहर यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं, अमेरिका है और यूरोप के दूसरे कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे इस वक्त जो हमारी मालूमात हैं फोर्टी परसेंट के करीब डाइवर्स डाइवोर्स रेट है। इतनी ज़्यादा तादाद में सिंगल पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों को मुनासिब तवज्जो नहीं दे पाते, क्योंकि उन्हें खुद काम के लिए जाना है, अपनी सर्वाइवल के लिए, उस बच्चे की सर्वाइवल के लिए, तो बच्चा ज़ाहिर है नेगलेक्ट होगा, फिर उसकी वो जो रिक्वायर्ड केयर है वो नहीं हो पाएगी। अभी इसी से रिलेटेड वर्किंग पेरेंट की हम बात कर रहे हैं। एक तो ये कि आप वैसे ही सिंगल पेरेंट हैं और फिर आप वर्किंग पेरेंट भी हैं, तो ऐसी सूरत में ये होता है कि आप अपने बच्चे को मुनासिब सबसे पहले तो एक वक्त ही नहीं दे पाते। मतलब अगर आपकी एट आवर्स जॉब है, टेन आवर्स जॉब है, तो वो टोटली एब्सेंस है। ऐसी सूरत में अगर उसको किसी भी थर्ड पार्टी या थर्ड सेंटर, जैसे हमने अभी अर्ज़ किया कि डे केयर सेंटर्स हैं या चाइल्ड केयर सेंटर्स हैं, उनमें बच्चे को रखा जाएगा तो उसको वो यकीनन वो केयर नहीं मिल सकती जो उसका पेरेंट उसको दे सकता है। फिर कम्युनिटी एंड स्कूल सपोर्ट, जब पॉवर्टी की हमने बात की, बहुत सी नेशंस ऐसी हैं, खुद हमारे अपने मुल्क में अभी तक सारे बच्चों की तालीम का मुनासिब इंतज़ाम नहीं है। आप देखिए हमारा लिटरेसी रेट इस वक्त 58% क्लेम करती है हमारी गवर्नमेंट। तो 58% का मतलब ये है कि बहुत से बच्चे फोर्टीज़ में अभी भी आउट ऑफ स्कूल हैं। अब जब वो आउट ऑफ स्कूल हैं तो उनको कम्युनिटी की क्या सपोर्ट है? कम्युनिटी तो उनको सर्विसेज फराहम नहीं कर रही। इसी तरह वो स्कूल गए नहीं तो स्कूल सपोर्ट कैसे देगा? और अगर वो स्कूल में हैं तो भी उनका सपोर्ट सिस्टम कमज़ोर है, स्कूल के अंदर वो मयार तालीम का या केयर का मौजूद नहीं। और सबसे आखिर में सबसे इम्पोर्टेंट मीडिया कल्चर। हम जिस तरह से एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में अपने बच्चों को पहले पाल रहे थे, अब वैसा नहीं है। You know there are media wars, people are conspiracing against other communities. कुछ लोग जो मीडिया में आगे हैं वो दूसरे मुल्कों को जो जिनको वो सेकंड वर्ल्ड या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ कहते हैं, वहाँ पे उन्होंने स्पेसिफिक मीडिया कल्चर इवॉल्व किया है और बच्चे उससे मुतासर होते हैं। जैसे आजकल आपने देखा छोटे से छोटा बच्चा सोशल मीडिया पे भी इन्वॉल्व है और वो हर वो चीज़ देखता है जो उसके देखने के काबिल है या नहीं। तो ऐसी सूरत में हमें उस बचपन की अहमियत को समझना चाहिए।